हाय एवरीवन, आज की लेक्चर में हम देखने वाले हैं स्टैटिक जीके का एक और इम्पोर्टेंट पार्ट, वो है Dams। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। हम ये जो Dams देखेंगे ये स्टेट वाइज और किस रिवर पर हैं वो देखेंगे, और ये हम ट्रिक के साथ देखेंगे, ठीक है। आपको याद हो जाएगा ये वीडियो देखते देखते ही। और ये वैसे ज्योग्राफी में भी आप पढ़ते हो, ऐसे चार टॉपिक हैं ज्योग्राफी के जो हम इसमें करेंगे, जैसे कि Dams हो गया, लेक्स हो गया, नेशनल पार्क हो गए, ठीक है, और एक माउंटेन पासेस हो गया। ये है तो ज्योग्राफी का पार्ट, लेकिन हम इसे स्टैटिक जीके में कवर करते हैं, तो इसीलिए मैं आपको स्टैटिक जीके में करा रहा, कवर करा रहा हूँ। और हम प्रीवियस लेक्चर देखने जाओगे तो काफ़ी लेक्चर मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ, फेस्टिवल पर हो वो, फोक डांसेस पर हो, क्लासिकल डांसर पर हो, या बहुत जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, सेंसेस हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, सब हमने स्टैटिक जी स्टैटिक जीके के सब हमने ट्रिक्स के साथ देखे हैं, निमोनिक टेक्निक के साथ देखे हैं, जिससे कि आपको लॉन्ग टर्म में वो याद करने में हेल्प करेंगे। अगर आप previous year previous lectures follow कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप देखना चाहते हो तो मैंने PLAYLIST भी एक बना दी है स्टैटिक जीके करके, वह जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए हम ये लेक्चर शुरू कर लेते हैं जिसमें हम Dams पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले मैं कुछ फैक्ट्स के बारे में बात करूंगा जो डायरेक्टली आपको याद होने चाहिए। यहाँ पर जो पहला फैक्ट है वो टॉलेस्ट डैम, अगर आपसे दुनिया का, भारत का नहीं दुनिया का टॉलेस्ट डैम पूछा जाए तो वो नोरेक, नोरेक डैम है जो कि तजाकिस्तान में है। उसके बाद अगर आपसे लॉन्गेस्ट डैम पूछा जाए वर्ल्ड का, ये आपका हीराकुंड डैम है जो कि उड़ीसा में है। अब देखो लॉन्गेस्ट डैम चाहे वर्ल्ड का पूछ ले या इंडिया का पूछ ले, जब वर्ल्ड का ही लॉन्गेस्ट है हीराकुंड तो भारत का तो होगा ही होगा। उसके बाद अगर हम हाईएस्ट डैम देखें भारत का तो ये टेहरी डैम है, उत्तराखंड में है। उसके बाद हाईएस्ट ग्रेविटी डैम भारत का देखते हैं तो ये भाखड़ा डैम है, हिमाचल प्रदेश में है ये। फर्स्ट डैम ऑफ इंडिया देखा जाए तो कलनई डैम है, Kallanai dam, K A double L A N A I, Kallanai dam, ये है आपका तमिलनाडु में। चलिए ये है एक कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो डायरेक्ट आपको याद होने चाहिए। अब हम स्टेट वाइज देखेंगे आगे कि स्टेट वाइज कौन-कौन से डैम हैं, किस रिवर पर हैं। अगर मैं आंध्र प्रदेश की बात करता हूं तो आंध्र प्रदेश के यहाँ पर आपको तीन डैम हैं जो याद करने चाहिए। एक है आपका नागार्जुन सागर डैम, एक है आपका श्री साइलम डैम, एक है आपका सोमासिला डैम। और देखो आपको एक चीज़ और पता होना चाहिए, आंध्र प्रदेश से ही तेलंगाना बना था, इसलिए कुछ पार्ट नागार्जुन सागर डैम का तेलंगाना में भी आता है, ऐसे श्री साइलम डैम का तेलंगाना में भी आता है। तो तेलंगाना हम नहीं करेंगे, तेलंगाना के दो इम्पोर्टेंट ये हैं। एक और याद कर लेना, मूसी डैम, मूसी रिवर पर ही है वो, वो भी तेलंगाना में है। तो यहाँ पर आंध्र प्रदेश और हमने तेलंगाना दोनों देख लिए हैं। अब देखो हमें कैसे याद करना है, नागा अर्जुन सागर डैम, नागार्जुन आपको ऐसे याद करना है कि जो अर्जुन था ना, वो आंख बंद करके, जो अर्जुन था वो आंख बंद करके भी, मतलब आंख बंद करके मतलब अंधा हो गया, आंध, अंधे से आंध्र प्रदेश हो गया। क्या नागार्जुन आंख बंद करके भी पता है वो चला देता था तीर, तो उसका सही निशाने पे लगता था। अर्जुन इतना धनुर्धारी था। इस तरह से आप याद कर सकते हो। और क्यों था? क्योंकि श्री कृष्ण भगवान उनके साथ थे। नागार्जुन कृष्णा रिवर पर है, ऐसे याद हो गया। श्री कृष्ण भगवान तो श्री साइलम डैम और कृष्णा रिवर पर है, ये याद कर लेना। उसके बाद है सोमाशिला डैम, ये पेन्ना रिवर पर है। सोमाशिला डैम कहाँ पर है? पेन्ना रिवर पर है। तो ये आप थोड़ा डायरेक्टली याद रख लेना। उसके बाद है आपका छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में आपके दो यहाँ पर डैम्स देखने को मिल जाएंगे। एक है मिनी माता डैम, जिसको हसदियो बेंगो डैम भी बोला जाता है। मिनी माता बेंगो डैम या हसदियो बेंगो डैम बोला जाता है। उसके बाद है दुधवा डैम। देखो दुधवा डैम की बात करी जाए तो छत्तीसगढ़ में है, बट अगर दुधवा नेशनल पार्क की बात करी जाए तो कहाँ है? यूपी में है। हम पढ़ चुके हैं, मैं पढ़ा चुका हूँ आपको कि दुधवा नेशनल पार्क कहाँ पर है, यूपी में है। कैसे याद किया था हमने? हमने नेशनल पार्क इस तरह से याद किया था कि सबसे ज़्यादा मिल्क का प्रोडक्शन कहाँ होता है, यूपी में होता है। तो दुधवा नेशनल पार्क हमारा यूपी में है। अब देखो जो मिनी माता हसदियो बेंगो डैम है वो हसदियो रिवर पर है, इसलिए इसे हसदियो बेंगो रिवर डैम भी बोल दिया जाता है। उसके बाद दुधवा डैम आपका महानदी पर है। अब आपको कैसे याद करना है कि एक जैसे गाय होती है, ऐसे ही एक भैंस है, उसके 36 बच्चे हैं। वो दिखने में छोटी लगती है, छोटी सी भैंस है, साइज बड़ा नहीं है, लेकिन उसके 36 बच्चे हैं। आपसे कोई ऐसी बात बता रहा है, ठीक है, आप हंस रहे हो, तो वो बोल रहा है भाई हंसो मत, 36 बच्चे हैं इसके और ये दूध भी बहुत देती है। तो मिनी माता मतलब मिनी माता है, मतलब भैंस भी माता हुई भाई, उनके 36 बच्चे हैं, 36 से छत्तीसगढ़, और दूध भी बहुत देती है दुधवा। अब देखो हंस, हंसो मत से हंसदियो भी याद हो गया। उसके बाद दूध भी बहुत देती है, इसका मतलब बहुत महान भैंस हुई, दिखने में ही छोटी लग रही है, वैसे तो बहुत महान हुई। तो उस तरह से आप महानदी भी याद कर सकते हो। तो छत्तीसगढ़ के ऐसे याद कर सकते हो। और जो मैंने ये स्टोरी सी बताई है इसे अपनी भाषा में अपने नोट्स में लिख भी सकते हो। उसके बाद है मेरा गुजरात। गुजरात के मेरे तीन डैम हैं, उकई डैम, उसके बाद सरदार सरोवर डैम और मिट्टी डैम। अब देखो सरदार सरोवर डैम नर्मदा रिवर पर है, उकई डैम तापी, ताप्ती रिवर पर है और मिट्टी डैम आपका मिट्टी रिवर पर है। अब आपको कैसे याद करना है, सबसे पहले तो एक चीज़ ध्यान रखो, सरदार सरोवर डैम डायरेक्ट याद रखो। सरदार सरोवर डैम आपका कहाँ पर है, गुजरात में। उसके बाद हमें याद कैसे करने हैं उकई और मिट्टी। तपती धूप में, तपती धूप में मिट्टी में काम करते करते उक गया हूँ, अब नहीं गुजारा होता।
वो एक इंसान कह रहा है तपती धूप में, तपती से तापती में, तपती धूप में काम करते करते, तपती धूप में काम करते करते मैं मतलब उक गया हूँ, मतलब ऊब गया हूँ, अब मेरा गुजारा नहीं होता। तो गुजारा से गुजरात, ऊब गया से उकई डैम। और एक ऐसे इस सेंटेंस को एक्सटेंड करके, तपती धूप में और मिट्टी में अब काम नहीं होता या अब गुजारा नहीं होता, तो इससे मिट्टी डैम भी आपको याद हो जाएगा। और मिट्टी डैम आपका मिट्टी रिवर पर ही है। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका हिमाचल प्रदेश। अब आपको हिमाचल प्रदेश के कैसे याद करना है, हिमाचल प्रदेश का एक है पोंग डैम जो कि ब्यास रिवर पर है, एक है आपका भाखड़ा डैम जो कि सतलज रिवर पर है। देखो पोंग डैम और ब्यास रिवर भी तो ऐसे भी याद कर सकते हो, बीपी से, बी से ब्यास और पी से पोंग, पोंग डैम, और इसको ऐसे याद कर सकते हो कि बीपी बढ़ जाता है या कम हो जाता है जब आप हिमालय पे चढ़ते हो, ठीक है, ऐसे याद कर सकते हो। या आप ऐसे भी याद कर सकते हो कि बस अब नहीं चढ़ा जा रहा, पुंगी बज गई। जैसे आप हिमालय पे चढ़ रहे हो और आप किसी से बोल रहे हो कि बस, बस से ब्यास रिवर, बस अब नहीं चढ़ा, चढ़ा जा रहा, अब तो मेरी पुंगी बज गई, मेरी जान निकल गई, अब नहीं चढ़ रहा, चढ़ाया जा रहा मुझसे हिमालय पर। हिमालय से हिमाचल प्रदेश, बस से ब्यास और पुंगी बज गई से पुंगी डैम, ऐसे याद कर सकते हो। उसके बाद एक आपके जो दोस्त है जो आपके साथ, अ, हाईजैकिंग, अ, ट्रैकिंग कर रहा है, वो कह रहा है बकर बकर मत कर, थक गया है तो थोड़ा सैताले, सैताने का मतलब आम भाषा में सैताले बोला जाता है, आराम कर ले फिर चढ़ना। सैताले से सतलज रिवर और बकर बकर मत कर भाखड़ा डैम। इस तरह से आप हिमाचल प्रदेश के याद कर सकते हो। उसके बाद अब हम देख लेते हैं जम्मू कश्मीर के। जम्मू कश्मीर के हमारे चार डैम हैं, एक है बगलीहार डैम, एक है सलाल डैम, एक मैंने बीच में यहाँ लिख दिया Dulhasti dam, D U L H A S T I, Dulhasti dam, और एक है हमारा उरी डैम। भसड़ सॉरी बग, बगलीहार डैम आपका चिनाब रिवर पर है, सलाल डैम आपका चेनाब रिवर पर है और दुलहस्ती डैम भी आपका चेनाब रिवर पर है। वहीं पर उरी डैम आपका झेलम पर है। आपको पता है उरी स्ट्राइक की थी भारत ने, तो आतंकवादियों का इतना मतलब इतना ज़्यादा बढ़ गया था, उनकी जो हरकतें थी वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी कि उसे हम झेल नहीं पा रहे थे। तो हमने क्या करा, उरी पर स्ट्राइक मारी, है ना। मतलब आप ऐसे याद कर सकते हो कि आतंकवादियों ने इतनी भसड़ मचा रखी थी कि हम उसे झेल नहीं पा रहे थे और हमने उरी पे क्या कर दिया, स्ट्राइक मारा। भसड़ से देखो, बी से बगलीहार डैम, एस से सलहार डैम और डी से आपका दुलहस्ती डैम, ठीक है। इतनी भसड़ मची हुई थी, मचा रखी थी, इतना चैन खराब कर रखा था, चैन इतना मतलब चैन नहीं लेने देते थे। फिर हमने क्या करा, हम उसे झेल नहीं पाए और हमने उरी स्ट्राइक कर दी। तो इस तरह से आप बगलीहार डैम चेनाब पर है, सलाल डैम चेनाब रिवर पर है, दुलहस्ती डैम चेनाब रिवर पर है। इस तरह से आप याद कर सकते हो।
उसके बाद है आपका झारखंड। झारखंड के तीन डैम हैं जो आपको याद करने पड़ेंगे, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पंचेत डैम, मैथुन डैम और तिलैया डैम। देखो पंचेत डैम आपका दामोदर रिवर पर है और आपका तिलैया और मैथुन डैम बराकर रिवर पर है। अब आपको कैसे याद करना है कि मिथुन ने पांच तितली झाड़ियों में पकड़ी, मिथुन ने पांच तितलियां झाड़ी में पकड़ी, ऐसे याद कर सकते हो। और रिवर आप इसकी डायरेक्ट याद कर लेना। उसके बाद है हमारा कर्नाटका। कर्नाटका पहला है यहाँ पर कृष्णा राजा सागर डैम, दूसरा है तुंगभद्रा डैम और तीसरा है अलमाटी डैम। आप देखो कैसे याद करना है, पहले हम रिवर देख लो। कृष्णा राजा सागर डैम है वो कावेरी रिवर पर है, तुंगभद्रा जो डैम है वो आपका तुंगभद्रा रिवर पर है, अलमाटी डैम है वो आपकी कृष्णा रिवर पर है। अब आपको कैसे याद रखना है ये बताते हैं। देखो ऐसे याद करना है, कृष्ण भगवान को आप सभी जानते हैं। कृष्ण भगवान जी बहुत नाटक करते थे, बहुत नाटक करते थे। कृष्ण भगवान जी क्या करते थे, बहुत नाटक करते थे, तंग करके रख देते थे कावेरी अम्मा को। बस ऐसे याद कर लो, कृष्ण भगवान जी बहुत नाटक करते थे, तंग करके रख देते थे कावेरी अम्मा को। ब-, कृष्ण भगवान बहुत नाटक करते थे, तंग करते थे किसे, कावेरी अम्मा को। तुंगभद्रा डैम, तंग से तुंगभद्रा, और ये याद हो गया। उसके बाद अलमाटी, देखो कृष्ण भगवान कौन थे, अलमाटी, मतलब ऐसे अगर मैं ऐसे जैसे मैंने यहाँ लिखा है अलमाइटी भगवान होते हैं, तो कृष्ण भगवान कौन थे, अलमाटी थे, मतलब अलमाइटी थे, भगवान थे। और अलमाइटी जब कृष्ण भगवान थे तो कृष्ण कृष्णा रिवर पर है। आप ऐसे भी याद रख सकते हो, या आप ऐसे भी याद रख सकते हो कि मट्टी से इंसान को जुड़ के रहना चाहिए, ज़्यादा नाटक नहीं करना चाहिए, ज़्यादा उछलना कूदना नहीं चाहिए, नाटक नहीं करना चाहिए। उसके बाद है हमारा केरल। केरल में हमारे दो हैं, एक इडुक्की डैम है, एक मुल्ला पेरियार डैम है। देखो इडुक्की डैम और मुल्ला पेरियार ये दोनों ही पेरियार रिवर पर हैं, क्योंकि पेरियार रिवर आपकी केरल में फ्लो होती है। और ये आप डायरेक्ट याद रख लेना, Idukki dam most important dam है आपका पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद हम देख लेते हैं मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में आपके चार हैं, Ban Sagar dam, Gandhi Sagar dam, India sorry Indira Sagar dam. तो ये जो सागर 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 डैम आ रहे हैं ये मध्य प्रदेश में होंगे। बान सागर डैम सोन पर है और गांधी सागर डैम आपका चंबल रिवर पर है, इंदिरा सागर डैम आपका नर्मदा पर है। ओमकारेश्वर महा ओमकारेश्वर कहाँ पर है, एक वन ऑफ द ज्योतिर्लिंग है, मैंने टेम्पल पढ़ाए थे जब आपको पढ़ाया था, तो ओमकारेश्वर डैम कहाँ पर है, नर्मदा रिवर पर है।
नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में आपके चार डैम है जो आपको याद करने हैं। एक है आपका भतसा रिवर, एक है आपका कोयना रिवर, एक है आपका बरना रिवर, एक है आपका उज्जैनी रिवर। अब ये भतसा डैम भतसा रिवर पर है, कोयना डैम कोयना रिवर पर है, बरना डैम बरना रिवर पर है और उज्जैनी डैम भीमा रिवर पर है। अब देखो उसमें भीम जैसी ताकत है वो आपकी जान ले लेगा, वो आपकी जान ले लेगा। भीम जैसी ताकत है वो अपनी जान ले लेगा, ये ऐसे याद रख लेना। उसके बाद बहुत कॉम्प्ली बहुत कंपटीशन है, कंपटीशन है, टी लगाओ यहाँ पर ऐसे, बहुत कंपटीशन है मुंबई में, वरना मैं चला जाता, कोई ना मैं तो चला जाऊँ, मैं तो जाऊँगा। जैसे देखो ये कैसे याद रखना है, भतसा और कोयना मैं बताता हूँ। कोई इंसान मुंबई जाने के लिए, मुंबई जाने की कह रहा है और एक्टिंग करने की सीख रहा है कि मैं एक्टिंग, एक्टिंग सीखने की कह रहा है, तो आप कह रहे हो यार बहुत कंपटीशन है, बहुत से भतसा डैम भतसा रिवर पर। आप कह रहे हो उसे देखो कोई ना, जो आपका कंपटीशन है कोई बात नहीं, मैं, मुझे एक्टिंग अच्छी आती है, मैं तो जाऊंगा, तो कोयना डैम कोयना पर, ठीक है। इस तरह से आप याद कर सकते हो। उसके बाद है आपका उड़ीसा। उड़ीसा में है हीराकुंड डैम जो कि महानदी पर है, ठीक है। अब हम ऐसे याद कर, करना चाहें तो हम इसे ऐसे याद कर सकते हैं कि हीरा, हीरा मतलब डायमंड, डायमंड पाने के लिए कूदना उड़ना कुछ भी पड़े, कितनी भी मेहनत करनी पड़े मैं करूँगा डायमंड पाने के लिए। तो देखो डायमंड पाने, हीरा पाने के लिए उड़ना पड़े, कूदना पड़े, उड़ना से उड़ीसा, कितनी भी मेहनत से महानदी। इस तरह से आप इसे को रिलेट करके हीराकुंड डैम महानदी के हीरा पाने के लिए मुझे कितनी भी उड़ना कूदना पड़े, मेहनत करनी पड़े, मैं कर लूँगा। उसके बाद है आपका पंजाब। पंजाब में आपका है रंजीत सागर डैम। अभी आपको रंजीत सागर डैम कैसे याद करना है वो बता देता हूँ कि रबी और रबी और रंजीत, ऐसे याद कर लो कि रंजीत और रबी दोस्त थे और पंजाब में रहते थे। रबी और रंजीत दोस्त थे और पंजाब में रहते थे। तो रंजीत सागर डैम पंजाब में है और किस रिवर पर है? रावी रिवर पर है। उसके बाद हमारा आता है झारख राजस्थान। राजस्थान में है एक आपका जवाहर सागर डैम जो कि चंबल रिवर पर है। एक है आपका माही बजाज सागर डैम जो कि माही रिवर पर है। एक है आपका राणा प्रताप सागर डैम जो कि चंबल रिवर पर है। अब देखो कैसे याद करना है। माही, माही से आप क्या याद रख सकते हो? अ, न- माही जो महेंद्र सिंह धोनी, ठीक है। माही से क्या याद रख सकते हो? महेंद्र सिंह धोनी। और आपको पता है महेंद्र सिंह धोनी ने क्रिकेट में राज किया था, तो माही बजाज सागर डैम, माही क्रिकेट में राज किया था, राज से राजस्थान। और देखो राजस्थान में आपको पता है थोड़ा रजवाड़े टाइप लोग रहते थे, तो राणा प्रताप, ठीक है, राणा प्रताप एक नाम ही ऐसा है जो लग रहा है कि हाँ ये इंसान राजस्थान से होगा। तो राणा प्रताप सागर डैम कहाँ का है? चंबल, मतलब राजस्थान का। और किस रिवर पर है? चंबल रिवर पर है। जवाहर सागर डैम आप डायरेक्ट याद कर लेना कि ये चंबल रिवर पर है। उसके बाद है आपका तमिलनाडु। तमिलनाडु में एक भवानी डैम है जो कि आपकी भवानी रिवर पर है। उसके बाद मेट्टूर डैम है जो कि कावेरी रिवर पर है। एक सोलियार डैम है जो कि भवानी रिवर पर है। अब ये कैसे याद करना है, आप ऐसे याद करो कि तुम भवानी के लिए, भवानी जैसे एक लड़की है और एक लड़का है वो उससे प्यार करता है और उसकी अम्मा का नाम है कावेरी। उसकी अम्मा कह रही है कि उस लड़की से शादी मत कर। वो लड़का बोलता है कि अगर तुम शादी के लिए नहीं बोलोगी तो मैं तो भाग के चला जाऊंगा और शादी कर लूँगा। तो आप उसे करो कि तुम भवानी के लिए कावेरी अम्मा से मत दूर जाओ, कावेरी अम्मा से मत दूर जाओ, मत दूर से मेट्टूर डैम और कावेरी अम्मा से कावेरी, इस तरह से याद कर लो। ठीक है, आप आगे बोल रहे हो आप कि अम्मा सोलो रह जाएंगी, सोलो मतलब अकेली, सोलो से सोलियार डैम भवानी के चक्कर में, तो सोलो कहाँ हो गया? भवानी पर। तो तमिलनाडु के आप ऐसे याद कर सकते हो। देखो हो सकता है कि आपको ये ट्रिक थोड़ी सी स्ट्रेंज लग रही हो, बट जब आप दो चार बार पढ़ लोगे ना तो आपको ये ट्रिक में मज़ा आने लगेगा और फिर आपको एग्जाम टाइम सीरियसली बता रहा हूँ रिकॉल करने में इतना ज़्यादा हेल्प करेगा ना, बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। उसके बाद है आपका उत्तराखंड। हम्म, बेटा सेकंड, बस हमारे दो रह गए हैं, उत्तराखंड है उत्तर प्रदेश। देखो उत्तराखंड में हमारा एक है कोटेश्वर डैम जो कि रामगंगा पर है, एक है टेहरी डैम भागीरथी पर है, लार्जेस्ट डैम है, तो ये तो डायरेक्ट आपको याद रहना चाहिए। बस इसकी रिवर भी याद रहनी चाहिए कि जो टेहरी डैम है कहाँ पर है, भागीरथी रिवर पर। उसके बाद यूपी, यूपी में रिहांड डैम है जिसको गोविंद बल्लभ पंत सागर डैम भी बोला जाता है और ये रिहांद रिवर पर है। तो देखो हम बहुत कम समय में ये पूरी स्टैटिक जीके ख़त्म कर रहे हैं और मैं देखो कोई भी लेक्चर में फालतू बकवास नहीं करता, जिस वजह से आपको कंटेंट एक, अगर आप 20 मिनट की भी वीडियो देख रहे हो तो आपको मैं 20 मिनट में एटलीस्ट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करा पाऊँ। अगर लेक्चर्स अच्छे लग रहे हैं, इन्फॉर्मेटिव लग रहे हैं तो लाइक कर देना, अपना व्यू है वो बता देना लेक्चर के मैं कमेंट करके वीडियो के नीचे। आपसे मुलाकात होगी किसी नेक्स्ट वीडियो में, और लेक्चर्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Bye bye, take care.